एक नजर देश में Lokpal की नियुक्ति और इसके इतिहास पर।
भारतीय संसद में किसी विधेयक का इतिहास इतना उतार चढ़ाव वाला नहीं रहा जितना Lokpal विधेयक का रहा है। मई उन्नीस सौ उनहत्तर में पहली बार Lokpal बिल लोकसभा में पेश किया गया और पारित भी हुआ, मगर राज्यसभा में पारित नहीं हो सका। उसके बाद इस विधेयक को 1971, 1977, 1985, 1989, 1996, 1998, 2001, 2005, 2008 में पेश किया गया, लेकिन पारित नहीं हो सका। 27 दिसंबर 2011 को लोकसभा में Lokpal बिल पारित हो गया। 29 दिसंबर 2011 को राज्यसभा में विधेयक पर बहस चल रही थी, तभी अचानक राज्यसभा अनिश्चित काल के लिए स्थगित हो गई और बिल एक बार फिर लटक गया।
हम पहल करें और Lokpal कानून को पारित करें। जो कमियां और कमजोरियां उस कानून में थी उनको दूर करें।
लेकिन 2013 में Lokpal की मांग को लेकर जनता का संघर्ष रंग लाया और विशाल आंदोलन के बाद तत्कालीन यूपीए सरकार ने संसद का संयुक्त सत्र बुलाकर भ्रष्टाचार विरोधी इस विधेयक को पारित किया। Lokpal बिल तो पास हो गया और 2014 की शुरुआत में ही विधेयक अधिसूचित भी कर दिया गया। बावजूद इसके Lokpal की नियुक्ति नहीं हो सकी। इसके तहत केंद्र के Lokpal और राज्यों में Lokpal सरकारी कर्मचारियों के खिलाफ भ्रष्टाचार के मामलों की जांच कर सकेंगे। Lokpal चयन समिति में प्रधानमंत्री, लोकसभा अध्यक्ष, लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष, सुप्रीम कोर्ट के चीफ Justice या उनके द्वारा नामित जज और राष्ट्रपति या सदस्यों की ओर से नामित कोई प्रख्यात जूरिस्ट शामिल होते हैं। 2014 के आम चुनाव में यूपीए की हार हुई और प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व में एनडीए सत्ता में आई, लेकिन 16वीं लोकसभा में कोई नेता विपक्ष नहीं था। इस वजह से Lokpal की नियुक्ति में रुकावट आई। Lokpal की नियुक्ति का मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंचा। केंद्र सरकार की दलील थी कि लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष नहीं होने की वजह से Lokpal की नियुक्ति नहीं की जा सकती। 2016 में अदालत ने साफ किया कि चयन समिति में नेता प्रतिपक्ष के नहीं होने से Lokpal की नियुक्ति गैरकानूनी नहीं होगी। इसके बाद सरकार ने लोकसभा में कांग्रेस के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे को विशेष आमंत्रित सदस्य के तौर पर चयन समिति बैठक में हिस्सा लेने की पेशकश की, लेकिन मल्लिकार्जुन खड़गे ने सरकार की पेशकश को खारिज कर दिया। पिछले साल सितंबर में Lokpal नियुक्ति के लिए सर्च कमेटी का गठन किया गया। अदालती कार्यवाही के बाद इस साल 15 मार्च को चयन समिति की बैठक हुई, जिसमें Lokpal, उसके चार न्यायिक और चार गैर न्यायिक कुल आठ सदस्यों का चयन किया गया। आखिरकार सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड न्यायाधीश Justice Pinaki Chandra Ghose के रूप में देश को पहला Lokpal मिल गया।
Bureau report, Rajya Sabha TV.